एक आदमी एक गलब की डांसर से अपसेस्ट है इसी गलब का ओनर इस लड़की को छोड़ना नहीं चाहता यहाँ पर और और भी चीज़े प्ले में हैं यही इस मूवी को इंट्रेस्टिंग मनाती है आज के हमारी मूवी एक जोडिका एक 1994 की एक हॉलिवड मूवी है वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट कहना चाहता हूँ अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर करतीजेगा इससे चैनल को बहुत सपोर्ट मिलता है अब बीना किसी देरी के explanation स्टार्ट करते है वी स्टार्ट होती है और हमारा main character जिसका नाम है Thomas हम देख सकते है कि एरपोर्ट पर है वहाँ उसकी बैक्स विगरा चेक हो रही है जहाँ चेकिंग हो रही है वहाँ एक mirror है और उसके पीछे कुछ officers है इनके बातों से हमें पता चलता है कि Thomas पर वो शक कर रहे है चेकिंग के बाद Thomas बाहर निकला वो जहाँ जाने वाला था वहाँ और एक आदमी जाने में interested था उसने Thomas से कहा कि हम दोनों cap share कर लेंगे Thomas भी इसके लिए agree करता है जब यह दोनों taxi में हैं तो हम देख सकते हैं कि Thomas एक चीज को check कर रहा है यानि कि airport पर उसने कुछ छुपाया हुआ था airport वोर मिला हुआ आदमी और Thomas एक घर जाने के लिए fair share करने वाले थे पर जब यह आदमी taxi से उत्रा तो Thomas को उसने एक ticket दिया यह concert के लिए ticket है इस आदमी ने कहा कि अगर तुम नहीं जाना चाहते तो बहार खड़े होकर इस ticket को sale कर सकते हो इसे उसे पैसे मिल जाएंगे डारेक्ली यह आदमी Thomas को pay नहीं करता Thomas जब घर पर आया तो उसने अपने स्टमक को कुछ strap किया हुआ था इस strap में उसने कुछ अंडे चुपाए हुए है इसके बारे में जैसे मूवी आगे बड़ेगी वैसे हमें पता चल जाएगा इसके बाद हमें एक club दिखाया जाता है जिसका नाह में exotic का और यही हमारे मूवी का title है हमारी और एक main character यहां introduce होती है जिसका नाह में Christina Christina इसी club में stripper का काम करती है इस club में लोग खुद के लिए private dance book कर सकते है तो जो भी लड़किया यहां काम करती है तो इनकी introduction का काम Eric करता है तो सब लोगों से कहता है कि आप इस लड़की के साथ private session भी कर सकते हो यही इसका काम है इसी club में और भी हमारा एक main character हम देख सकते है जिसका नाम है Francis Francis यहां audience में बैठा हुआ है stage पर Christina अपना show करती है वो इसके बाद Francis अपना private session book करता है इसके parallel की scene में हम देख सकते है कि Thomas के पास concert की ticket है वो खुद इस concert को देख सकता है या ticket sale कर सकता है वो फिर उसका एक ticket इसी और को sale करता है और एक concert देखने के लिए जाता है जिस आदमी के साथ उसने एक concert देखा उसे वो check out कर रहा था show खतम हो जाने के बाद इसी आदमी से Thomas बात करता है कहता है कि मुझे gift मिले थे और मैंने तुम्हें अब ये sale किये है तो मुझे बुरा लग रहा है उस आदमी को उसके पैसे वो वापस कर देता है उस आदमी को लगता है कि शायद Thomas उसे like करता है वो फिर उसे बुच्छता है अब तुम चाहो तो मैं तुम्हें ड्रीन पर ले जा सकता हूँ Thomas इसके लिए मना कर देता है इसके बाद हमें फिर से एक लव दिखाया जाता है Francis शो देख रहा था पर वो स्टेसफूल है इसी वज़े से वहाँ से चला जाता है इसके बाद नेकसिन में हम देखते है कि Thomas अपने बेबिसीटर को उसके घर छोड़ रहा है पहले बेबिसीटर Francis से बहुत सारे क्वेशन पुछती थी Francis उसे कहता है कि हम इतना बोरिंग हूँ कि तुम मुझे अब कोई भी क्वेशन नहीं पुछती है वो हमेशा अपने हेड़फोन से लगा कर ही गाड़ी में बैठती है वो गहती है कि ऐसा नहीं है अगर आप जाहो तो मैं आपसे क्वेशन पूछ सकती हूँ इसके बाद ही बेबिसीटर वहाँ से चली जाती है एक्चुल में Francis जब भी घर से बाहर जाता है तो इसी बेबिसीटर को घर पर रख कर जाते है इसके नेक सीन में हम फिर से कलब देखते है कलब में सब लड़कियों को इंट्रोडूस करवाने वाला एरिक इसे उसके बॉस ने बुलवाया है बॉस का नाम सोय है सोय एरिक से यहती है कि जब तुम और लड़कियों को इंट्रोडूस कराते हो तो तुमारी टोन नॉर्मल होती है जब क्रिस्टिना की बारी आती है तो तुम अपने इमोशन्स में भेह जाते हो उसके बहुत तारीफ करते हो वह गहती है कि आप तुम्हें यह करना कम कर देना चाहिए बॉस उससे कह रही थी कि इस इंट्रड़क्शन के पार्ट में वो खुद इन्वाल्ड होना चाहती है एरिक कहता है कि मैं जो काम करता हो यह बहुत ही इंपोर्टन्ट है लोगों को मैं कन्वेंस करता हो कि इन लड़कियों के साथ उन्हें प्राइवेट सेशन चाहिए तुम्हारी इस हालत में अगर तुम्हें काम करोगी तो लोगों को यह अच्छा नहीं लगेगा एक्च्वल में जोई प्रिगनन्ट है इसी वज़े से वो कह रहा था हमें इस से इन से पता चलता है कि यह बेबी एरिक का है इस बेबी के बारे में जोई एरिक से बात कर दिये उसे पुछती है इस बेबी के बारे में तुम्हें क्या लग रहा है तुम फील क्या कर रहे हो एरिक कहता है मुझे तो बहुत सारी फिलिंग्स आ रही है पर यह सब मुझे दबा कर रखनी पड़ेगी इनके बीच में एक कॉंट्रैक्ट है इस बेबी का फादर एरिक तो है पर फिर भी जोह और एरिक में एक प्रोफेशनल रिलेशन्शिप है जो एको बेबी चाहिए था तो एरिक ने सिर्फ उसे हेल्प की थी बेबी के बर्द के बाद एरिक से उसका कोई भी रिलेशन्शिप नहीं रहेगा इसी तरीके का एक कॉंट्रैक्ट है इसके बाद नेकसिन में हम देखते है थॉमस एनिमाल सेल करता है उसके पास उससे मिलने के लिए फ्रांसिस आता है फ्रांसिस एक अकाउंटन्ट है अब एरिक का जो बिजनेस है इसे वो ऑडिट करने वाला है इन दोनों में कनवसेशन होती है थॉमस फ्रांसिस से कुछता है यह इसब मिन तुम्हें कितना इन लगेगा फ्रांसिस कहता है कि तुमने अपने बिग सही से नहीं लगाए है तो मुझे एक विक तक लग सकता है हम देख सकते हैं कि Thomas को audit हो रहा है तो ज़रा tension में है इसके बाद next time में हम देखते है Christina जोय के साथ बात कर रही है पहले Christina और Eric का affair था अब उनका break up हो चुका है Christina अब जोय के साथ relationship में है वो जोय से कहती है कि तुम Eric को fire क्यों नहीं कर देती है उन दोनों में relationship में इसी वज़े से Eric जलता रहता है वो कहती है अगर तुम उसे fire करोगी तब उस पर एक ऐसान ही करोगी ये सब situation में आपको फिर से बताता हो जोय actual में Eric के baby से pregnant है पर जोय और Eric में एक contact है कि Eric इस baby से कोई भी संबन नहीं रहेखेगा फॉर एक्जामपल वो एक सरोगेट फादर है क्रिश्टिना और Eric में relationship थी जो अब तूट चुगी है इसके opposite में क्रिश्टिना और जोय इन दोनों में relationship है नेक्सिन में हम देखते है कि Francis जब Thomas के लिए audit कर रहा था तब Thomas के एक ट्रॉर में उसे गन मिली गन देखने के बाद वहाँ से वो चला गया जाती जाती Thomas से उसने कहा तुम्हारे books बहुत ही suspicious है तुम जो भी काम करते हो यह manage करने के लिए किसी को तुमें hire करना चाहिए इसके बाद Francis अपने बेबी सिटर को लेने के लिए उसके घर जाता है बेबी सिटर के जो फादर है यह भी Francis के अच्छे फ्रेंड है Francis फिर बेबी सिटर को घर पर छोड़ कर क्लब में क्रिस्टिना का डांस देखने के लिए पहुँच जाता है इसके पैरलल के सीन में हम देखते है Thomas ने फिर से कंसर्ट के लिए दो टिकिट्स पाई किये है लास्ट टाइम उसने जो किया था यही वो फिर से करने वाला है एक स्टेंजर के साथ कंसर्ट देखने वाला है क्रिस्टिना का डांस देखते होगत Francis उसके लिए वरी करता है तो कहता है डांस करते होगत अगर किसी ने तुम्हें हर्ट कर दिया तो क्या होगा अगर तुम्हें प्रोटेक्ट करने के लिए मैं यहां नहीं होगा तो फिर क्या होगा क्रिस्टिना कहती है तुम हमेशा मुझे प्रोटेक्ट करोगे कोई भी वरी मत करो अब यह क्या था इसकी मिस्ट्री हमें मूविय में आगे पता चलेगी घर आने के बाद अपनी बेबी सीटर को Francis घर छोड़ता है उसकी बेबी सीटर कहती है जब भी तुम घर पर आते हो तो मेरे फादर बहुत ही uncomfortable महसूस करते है क्या आप दोनों एक दूसरी के friends नहीं है Francis कहता है कभी-कभी friendship उसी तरीके से होती है जैसे आप बड़े होते जाते हो तब आपके साथ एक baggage होता है यानि कि emotional कुछ बुरी चीज़े आपके साथ हुई होती है जो आप साथ लेकर चलते हो Francis पर उसे समझाता है कि इस baggage के साथ आप friendship करते हो कभी-कभी इसे आप hide करते हो और कभी-कभी नहीं कुछ लोग तो friendship भी नहीं रखते तुमारे फादर इस टाइब के baggage को छुपाते नहीं और फिर भी मेरे साथ friendship में है वो कहता है इसायद हम दोनों की friendship uncomfortable है पर कभी-कभी friendship उस तरीके से हो सकती है Francis से बेबिसिटर ने बात की तु उसे बहुत अच्छा लगता है इसके बाद next scene जो हम देखते है एक past का है एक search बार्टी चल रहे थी यानि की कुछ लोग मिलकर कुछ ढूंड रहे थे वही पर first time Eric और Christina मिले थे Christina Eric से बुझती है कि अपने life में तुम क्या करना चाहते हो Eric Christina से कहता है कि अब तो मैं taxi driver हू पर मैं DJ वेकरा बनना जाता हू मेरी voice के साथ कुछ करना चाहता हू Christina Eric से कहती है कि मुझे लगा था कि तुम ऐसा ही कुछ करते हो तुम्हारी voice बहुत ही अच्छी है तुम्हारी बाते सुनना इससे बहुत ही easy हो जाता है Eric Christina से बुझता है कि तुम्हारे कोई friends है Christina कहती कि मेरे जादा कुछ friends नहीं है Eric Christina से कहता है कि आज मुझे लग रहा है कि मेरे कोई friends होने चाहिए थे Christina बुझती कि ऐसा क्यों तो जह कहता है कि आज मैं तुम से मिला हो तो इस सब के बारे में मेरे friends को कहना चाहता हूं पहली बार मिलने के बाद ही को Christina को अब बहुत ही like करने लग चुका है अब present में हम देखते है कि जब भी Eric और Christina एक दूसरे के सामने आते है तो खिनोनी नजरों से एक दूसरे को देखते है इन दोनों में relationship बहुत ही अब खराब हो चुकी है इसी type के एक encounter के बाद Christina जोय के पास आती है वो जोय को कहती है कि तुम में और Eric में जो contact है इससे मैं disgusted हूँ इसके parallel में हम देखते है कि Thomas एक stranger के साथ concert देखने के लिए आया हुआ है अब जिसके साथ हो था उसे हो like कर रहा था last time उसने जैसा किया था concert हो जाने के बाद जिसके साथ हो concert देख रहा था उसके पैसे उसे वह आपस कर दिया यही ट्रीक को फिर से इस आदमी के साथ भी करता है इस आदमी को like करता है तो फिर यह दोनों Thomas के घर पर आते है घर आने पर थोड़ी सी बाते करते है hangout करते है Thomas के घर पर यह आदमी कुछ अंडे देख सकता है यह Thomas ने अच्छी तरीकी से प्रोटेक करकर रखे है इस बारे में वह आदमी Thomas से पुछता है यह जो अंडे है यह बहुत ही rare animals के है इसके बाद यह दोनों intimate हो जाते है आज राद फिर से Francis क्रिस्टिना का डांस देखने के लिए आया वो फिर से वरी कर रहा था प्रांस देखता रहता है वो अच्छे से बात करते है तो एरिक जेलेस हो जाता है Francis जब वाश्रूम आया हुआ था उसके पीछी पीछी एरिक आ गया उसे वो बात करता है एरिक कहता है तुम और क्रिस्टिना अब बहुत ही अच्छे फ्रेंड्स बन चुके हो वो किसे के साथ भी इतना क्लोज नहीं है तुम दोनों बहुत ही क्लोज हो क्या तुम्हे नहीं लगता कि तुम्हे उसे अब टच्छ करना चाहिए उसे वो पसन आएगा एरिक फ्रेंसेस को ट्रिक कर रहा है फ्रांसेस भी जादा को सोचता नहीं और जब क्रिस्टिना के पास आता है तो उसे टच्छ करने की कोशिश करता है एरिक फिर उसके पास जाकर उसे मार कर क्लब से बाहर निकाल देता है यहाँ डांस करते वग डांसर को टच्छ करना अलाउड नहीं है Francis बहुत ही हट हो चुका था शायद उसे फिर से क्लब में भी नहीं आने देंगे रात में जब अपनी बेबिसीटर को घर पर छोड़ रहा था उसकी बेबिसीटर ने उसके सर पर एक चोट देखी वो पुछती है क्या तुम ठीक हो Francis को अब अपने खुद के existence पर questions आ रहे है वो कहता है जब हमने किसी से मांगा ही नहीं कि हमें इस वर्ल्ड में रहना है तो हम क्यों रह रहे है उसे suicide के thought आ रहे है Eric ने Francis को कलब से बाहर निकाल दिया तो Francis को एक केस विगराना करे तो इसी वज़े से जोई उससे questions पूछती है कहती है कि तुम्हें उसे warning देनी चाहिए थी डैरिकले उसे बाहर क्यों fake दिया Eric कहता है कि मेरा impulsive decision था मुझे लगा था शायद वो क्रिस्टिना को hurt करेगा क्रिस्टिना भी इस conversation में Francis की side लेती है कहती है Francis ने मुझे touch तो किया और उसका वैसा meaning नहीं था जो है इस बात को सही से समझ नहीं पाती previous के scene में हमने देखा था कि Thomas एक आदमी के साथ intimate हुआ था जब सुबा होती है तो आदमी वहाँ से जा चुका है और Thomas के अंडे भी वहाँ से गायब है Francis उस आदमी को call लगाता है तो आदमी कहता है मैं तुमसे फिर से मिलना चाहता हो इसलिए वो अंडे लेकर जा चुका है इसके बाद हम फिर से flashback का scene देख सकते है यह जो scene है इसमें Eric और Christina फर्स टाइम मिले है और वो कुछ ढून रहे है इन दोनों में बहुत सारी बाते हुए और Eric और Christina बहुत ही अच्छी लगती है Christina से कहता है कभी कभी मुझे life में लगता है यह मैं कभी भी satisfied नहीं होंगा इसी वज़े से मुझे से बहुत सारी चीज़े छोट जाती है अब मैं तुम से मिला हो तो तुम मुझे बहुत ही अच्छी लगी मुझे लगता है शायद तुम भी मुझे छोड़ कर चली जाओगी इसके बाद हम फिर से present देखते है Last night Francis जो भी बाते कर रहा था इससे उसकी babysitter worried है वो अपने dad से कहती है Francis के लिए मैं अब babysit नहीं करना चाती है यहां में पता जलता है Francis की पहले family हुआ करती थी family की date के बाद भी Francis babysitter को घर पर लेकर जाता है और घर का ख्याल रखने के लिए गयता है Last night जो हुआ था Francis को directly club से बाहर निकाल दिया गया था तो Christina से और वो फिर से बात करना चाता है उसे कुछ questions है पर वो club में नहीं जा सकता वो जब Thomas को audit करने के लिए फिर से उसके पास आया तो उसने उससे बात किये Francis ने कहा कि तुम club में जाना वो आ जाकर Christina से मिलना Francis ने उसे कुछ questions दिया है वे यह था है वे यह सब questions Christina से पूछने है Thomas यह नहीं करना चाता Francis कहता है मुझे तुमारे illegal business के बारे में पता है जो animal के अंडे तुम supply करते हो यह $200,000 का तुमारा business है तुम सही से उसकी accounting नहीं रखते है जो मैंने अब पकड़ लिया है government को तुम पर पहले ही शक था जो मैं confirm कर सकता हूँ Francis ने अब जो Thomas को blackmail किया है तो Thomas के पास भी ज़्यादा कुछ option नहीं है वो रात में जाता है और Christina का dance पाय करता है Thomas Christina से पूछता है जिस आदमी के लिए कल तुम dance कर रहे थी उसे बाहर क्यों fake दिया गया Christina Thomas से यह थी है कि उसे मुझे touch नहीं करना चाहिए था Thomas पूछता है तुम्हें क्या लगता है उसके माइन में जल क्या रहा था जब उसने तुम्हें touch किया Christina गयती है हम दोनों में relationship बहुत ही अलग है कुछ सालों पहले उसकी wife और daughter का murder हो गया था पुलिस को लगा कि यह murder Francis नहीं किया है उन्होंने Francis को बहुत torture किया था बात में real killer पकड़ा गया और Francis free था पर अब भी Francis को इस चीज के वारे में बहुत बुरा लगता है अपनी family को बहुत ही miss करता है Francis और Christina एक दूसरी को जानते है और हो कहती है कि हम दोनों में एक understanding थी कुछ unspoken rules थे जो उसे नहीं तोडने चाहिए थे Christina और Thomas में conversation बहुत ही deep हो चुकी थी यह जब Eric ने देखा तो फिर से वो jealous हो गया था Thomas जब washroom गया तो उसके पीची पीचे फिर से Eric आया उसने कहा कि तुम Christina से बहुत यह अच्छे से बात कह रहे थे कुछी घंटों में तुम दोनों अच्छे से friends बन चुके हो कहता है Christina और मेरा हम दोनों का relationship भी ऐसा ही था मैं first time उसे मिला और मुझे लगा कि मैं हमेशा से उसे जानता हो मैं उसे बहुत प्यार करता हो Eric का इस तरह से Thomas से बात करना यह बहुत ही weird था Thomas जब Christina के पास आता है तो उसे सब कुछ यह चीज़ बताता है Christina समझ जाती है कि Eric ही होगा वो यह भी figure out करती है कि शायद Francis से कल Eric ने बात की थी Christina फिर जोय को यह सब बताती है उसकी complain करती है Eric अपने सफाय में कुछ कहता है पर Christina उस पर बहुत जादा नाराज है Eric को लगता है कि शायद वो फिर से Christina को पास सकता है पर इन दोनों में relationship beyond repair चली गई है रात में Francis ने कलब में आने का try किया पर उसे किसी ने भी आने नहीं दिया इस चीज से Francis बहुत ही चेट चुका है नेक्स डे जब वो Thomas से मिलता है तो उसकी gun ले लेता है कहता है कि अब मैं Eric को जाकर मार आऊंगा Francis ने जब Thomas को कलब में भेजा था तो Thomas के पास एक microphone था Thomas Christina से जो भी सब बाते कर रहा था यह सब Francis गाड़े में सुन रहा था Francis को अब पता चल चुका है कि Eric ने उसे setup किया था उसने उसे manipulate किया कि वो Christina को touch करे Francis इस बात से बहुत ही गुसा है उन एक्स दिन जब Thomas से मिलने के लिए आता है Thomas की gun वो ले लेता है Thomas उसे कहता है तुम ये क्या कर रहे हो Francis कहता है मेरी life में मुसे सब चीज़े चीन ली गई है वो कलब में आकर Krishna से जब बात करता था तो उसे अच्छा लगता था अब ये भी चीज Eric की वज़े से उसे चीन गई है अब वो Eric को मार डालना जाता है Francis ने फिर Thomas के साथ निकल गया Francis के हाथ में उसने गन देखी Eric कहता है मैं तुम्हारे बारे में सब को जानता हूँ अगर तुम चाहो तो मुझे मार सकते हो वो उसे एक बात बताता है कहता है तुम्हारे बेटी की डेट बोडी मुझे ही मिली थी Eric अपने breakup की वज़े से दुखी है और Francis अपनी बेटी की वज़े से Francis फिर अपना mind change कर लेता है और रोने लग जाता है ये एक दुसरे को सहारा देते हैं अब हम flashback में भी देख सकते हैं कि जब Eric और Christina कुछ ढून रहे थे तो उन्हें Francis की बेटी की बोडी मिली थी इसके बाद हमें और भी एक flashback दिखाया जाता है जिसमें Francis और Christina में क्या relationship थी यह मैं पता चलेगा जब Francis की wife और daughter जिन्दा थी तो daughter को babysit करने के लिए Christina हमेशा आया करती थी babysit हो जाने के बाद Francis हमेशा Christina को घर चोड़ता था यहाँ पर वो बहुत सारी बादे करते थे Francis हमेशा अपने daughter की तारिफ करता था एक दिन Christina ने Francis से कहा जिस तरह से अपने daughter पर तुम proud हो उस तरह से कभी भी मेरे parents नहीं हो सकते अपने parents को लेकर वो बहुत ही दुखी थी Christina के घर में सही से environment नहीं था Francis ने Christina को घर छोड़ दिया Christina कहती है जब आप मुझे छोड़ने के लिए आते हो जो हम कार में बाते करते हैं यह उसे बहुत अच्छा लगता है इन दोनों के लिए एक type की यह therapy है एक दुसरे के अच्छे friend बन चुके थे अब इस flashback से हमें कुछ बाते पता चली है Christina के घर में सही से environment नहीं था इसलिए स्ट्रिप कलब में काम करने लग चुकी थी वो Francis की एक अच्छी friend भी थी अपने wife और daughter के मर जाने के बाद Francis को emotional support की ज़रूरत है इसलिए वो हमेशा Christina को देखने के लिए आता था इन दोनों की relationship में कोई भी attraction का part नहीं था Francis हमेशा Christina के लिए worry करता था कि जहाँ वो काम कर रही है यहाँ पर वो hurt हो जाएगी इसलिए हमेशा आया करता था हर रात उस पर नज़र रखकर उसे वो protect कर रहा था मुवान नहीं कर पा रहा इसलिए अपने wife और daughter के मर जाने के बाद भी वो घर पर एक babysitter रखता है यह movie mainly heartbreak और pen से deal करती है इस movie के characters एक दूसरे में कुछ ना कुछ sympathy ढूंदते है Francis के साथ जो भी हुआ इसके बाद वो move on करने की कोशिश करेगा इसी तरीके से एक थोड़े से cliffhanger पर इस movie की ending हो जाती है आपको वीडियो चलागा तो प्लीज इस वीडियो को like कर दीजेगा बहुत सारी movies लेकर आता रहता हो तो प्लीज इस channel को subscribe करें और bell notification icon दबने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमोई के साथ तब दिख लेथा हैं क्यों और आप अपने आपका खैल रखिये